हेलो मेरी क्लास की प्रिय छात्रों, आप सभी का एक बार फिर स्वागत है। आज के वीडियो में हम डिस्कस करेंगे मध्य प्रदेश के very very most important question. अगर आप MPPSC, MPSI, MP police, महिला पर्यवेक्षक, पटवारी भर्ती परीक्षा की तैयारी कर रहे हैं तो आप सभी इस वीडियो को पूरा देखें और वीडियो के लास्ट में आप स्कोर कमेंट करके बताएं आपने कितने सही आंसर दिए। पंद्रह क्वेश्चन यहाँ पर हम आपसे पूछेंगे। वीडियो स्टार्ट करने से पहले आप सभी के लिए एक आवश्यक सूचना। हेलो मेरी क्लास के प्रिय सभी छात्र एवं छात्रों, भाइयों बहनों, आपके Lucky sir रोज रात को 9 बजे पढ़ाते हैं बच्चों Unacademy पर 9 पीएम पर। आप सभी Lucky sir की 9 बजे वाली क्लास को अटेंड जरूर करें। यहाँ पर आपको मध्य प्रदेश सामान्य ज्ञान, सामान्य हिंदी, सामान्य विज्ञान, करंट अफेयर्स, विज्ञान, गणित, रीजनिंग सभी विषयों की तैयारी कराई जाती है बच्चों। आप सभी हमारी 9 बजे वाली क्लास में जरूर आएँ। क्लास को कैसे ज्वाइन करना है, आप अपने मोबाइल में गूगल प्ले स्टोर से बच्चों Unacademy app को इंस्टॉल कर लें, आईडी बना लें, सिलेक्ट योर गोल करना MPPSC Vyapam, refer code डाल देना Lucky sir, आपकी सारी फ्री क्लासेस अनलॉक हो जाएंगी। मेरे भाइयों बहनों, Lucky sir की क्लास देखने के लिए आप सभी वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जाएं, Lucky sir को बच्चों Unacademy पर फॉलो करें, Lucky sir को Unacademy पर फॉलो करें, आपको हमारी क्लास का नोटिफिकेशन मिल जाएगा। मेरे भाइयों बहनों, अगर आप मध्य प्रदेश के टॉप एजुकेटरों से पढ़ना चाहते हो तो आप सभी Subscription लें। Subscription लेने के लिए कोड यूज करना है Lucky sir. मेरे भाइयों बहनों, अभी हमारे पास ऑफर चल रहा है, अगर आप एक साल का Subscription लेते हो तीन महीने अतिरिक्त मिलेंगे, दो साल का लोगे चार महीने अतिरिक्त मिलेंगे। Subscription जरूर लें। Subscription लेने के लिए कोड यूज करें Lucky sir. मेरे भाइयों बहनों, अगर आप Unacademy का Subscription लेते हो, Unacademy पे कोई सा भी बैच स्टार्ट होता है तो आप किसी भी बैच को ज्वाइन कर सकते हैं, इसलिए आप सभी Unacademy का Subscription जरूर लें। मेरे भाइयों बहनों, अगर आप Unacademy का Subscription लेना चाहते हो बच्चों, उपरोक्त हमारे प्लान है, कोई सा भी प्लान सिलेक्ट करें, आप सभी Subscription लें। Subscription लेने के लिए बच्चों कोड यूज करें Lucky sir. तो मेरे भाइयों बहनों, अब करते हैं क्लास आज की स्टार्ट। उससे पहले बच्चों, आप सभी को हमारे वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में टेलीग्राम ग्रुप की लिंक है, आप सभी टेलीग्राम ग्रुप को ज्वाइन करें। यहाँ पर आपको क्लास का नोटिफिकेशन, इंपॉर्टेंट पीडीएफ में नोट्स मिलेंगे। मेरे भाइयों बहनों, Subscription लेने के लिए आप सभी वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जाएं, Subscription लिंक है, Subscription लें। Subscription लेने के लिए कोड डालना Lucky sir. अब करते हैं क्लास स्टार्ट आज की। अब मेरे भाइयों बहनों, पहला क्वेश्चन आ चुका है, स्क्रीन पर नोट कर लें। मेरे भाइयों बहनों, धुआंधार जलप्रपात जबलपुर में किस नदी पर दिखाई पड़ता है? कोई बताएगा? क्वेश्चन नंबर फर्स्ट है, स्क्रीन पर आंसर जानते हैं तो आप सभी हमें कमेंट करके बताएंगे। धुआंधार जलप्रपात आपका जो मध्य प्रदेश में है बच्चों, जबलपुर जिले में आता है, तो किस नदी पर है? आंसर जानते हैं आप सभी, कमेंट करके बताएंगे। क्वेश्चन नंबर फर्स्ट है स्क्रीन पर, फर्स्ट का नोट कर लें आप सभी बच्चों, यहाँ पे ए ऑप्शन करेक्ट होगा आपका नर्मदा नदी। नेक्स्ट क्वेश्चन लगा देते हैं स्क्रीन पर, क्वेश्चन नंबर सेकंड। कोई भी यहाँ पे गलत आंसर नहीं देगा मेरे भाइयों बहनों, प्रॉमिस करो बच्चों, अगर आपके एग्जाम में क्वेश्चन आता है आप में से कोई भी गलत आंसर नहीं देगा। निम्नलिखित में से किस नदी को स्वर्ण नदी के नाम से जाना जाता है? मेरे भाइयों बहनों आप सभी कमेंट करके बताएंगे इसका करेक्ट आंसर क्या होगा। Very very most important question है, आपके एग्जाम में आ सकता है, नोट कर लें। मध्य प्रदेश में निम्नलिखित में से किस नदी को स्वर्ण नदी के नाम से जाना जाता है? कोई बताएगा? क्वेश्चन नंबर सेकंड का करेक्ट आंसर क्या होगा? आंसर जानते हैं तो आप सभी कमेंट करके बताएं। क्वेश्चन नंबर सेकंड का बच्चों नोट कर लें, बी ऑप्शन करेक्ट होगा आपका सोन नदी। नेक्स्ट क्वेश्चन लगा देते हैं स्क्रीन पे, question number third, very very most important question है मेरे भाइयों बहनों, अगर आपके एग्जाम में क्वेश्चन आता है आप में से कोई भी गलत आंसर नहीं देगा। महेश्वर से बहने वाली महत्वपूर्ण नदी का नाम क्या है? कोई बताएगा? क्वेश्चन नंबर थर्ड का यहाँ पे करेक्ट आंसर क्या होगा? आंसर जानते हैं तो आप सभी कमेंट करके बताएं। क्वेश्चन नंबर थर्ड का नोट कर लें, यहाँ पे ए ऑप्शन करेक्ट होगा आप सभी का नर्मदा नदी। नेक्स्ट क्वेश्चन लगा देते हैं स्क्रीन पर, क्वेश्चन नंबर फोर, कोई भी यहाँ पे गलत आंसर नहीं देगा मेरे भाइयों बहनों, बहुत ही प्यारा क्वेश्चन है। मध्य प्रदेश में सशस्त्र धारा जलप्रपात किस नदी पर है? आप सभी इस क्वेश्चन को वेरी वेरी मोस्ट इंपोर्टेंट माने, स्टार लगा लें, आपके एग्जाम में कई बार आता है। मेरे भाइयों बहनों अगर आप आंसर जानते हैं तो हमें कमेंट करके बताएं क्वेश्चन नंबर फोर का करेक्ट आंसर क्या होगा। मध्य प्रदेश में सशस्त्र धारा जलप्रपात किस नदी पर है? क्वेश्चन नंबर फोर है स्क्रीन पर नोट कर लें। फोर का यहाँ बच्चों आप सभी का ए ऑप्शन करेक्ट होगा आपका नर्मदा नदी। नेक्स्ट क्वेश्चन लगा दें स्क्रीन पर, क्वेश्चन नंबर फाइव, कोई भी यहाँ पे गलत आंसर नहीं देगा मेरे भाइयों बहनों, प्रॉमिस करो बच्चों, अगर आपके एग्जाम में क्वेश्चन आता है तो आप में से यहाँ पे कोई भी गलत आंसर नहीं देगा, नोट कर लें। मध्य प्रदेश की किस नदी को प्राचीन समय में चरमावती कहा जाता था? मेरे भाइयों बहनों आप में से बताएगा कोई यहाँ पे करेक्ट आंसर क्या होगा। बहुत ही प्यारा क्वेश्चन है, नोट कर लीजिए मेरे भाइयों बहनों, प्रॉमिस करो एग्जाम में क्वेश्चन आ सकता है, आप में से कोई भी यहाँ पे गलत आंसर नहीं देगा, नोट कर लें। मध्य प्रदेश की किस नदी को प्राचीन समय में चरमावती कहा जाता था? क्वेश्चन नंबर फाइव नोट कर लें मेरे भाइयों बहनों, क्वेश्चन नंबर फाइव का करेक्ट आंसर क्या होगा? बी ऑप्शन यहाँ पे करेक्ट होगा आपका चंबल नदी। नेक्स्ट क्वेश्चन लगा देते हैं स्क्रीन पे, क्वेश्चन नंबर सिक्स, कोई भी यहाँ पे गलत आंसर नहीं देगा मेरे भाइयों बहनों, very very most important question है, आप सभी इस क्वेश्चन पे स्टार लगा लें, आपके एग्जाम में आ सकता है। मध्य प्रदेश में स्नेह झरना किस नदी द्वारा बनाया जाता है? मेरे भाइयों बहनों कोई बताएगा क्वेश्चन नंबर सिक्स का करेक्ट आंसर क्या होगा? अगर आप आंसर जानते हैं तो कमेंट करके बता दें। क्वेश्चन नंबर सिक्स का नोट कर लो, यहाँ पे सी ऑप्शन करेक्ट होगा, कैन और खद्दर नदी, नोट कर लें यहाँ पे। नेक्स्ट क्वेश्चन लगा दें स्क्रीन पे, क्वेश्चन नंबर सेवन, मेरे भाइयों बहनों प्रॉमिस करो आप अगर आपके एग्जाम में क्वेश्चन आता है बच्चों आप में से यहाँ पे कोई भी गलत आंसर नहीं देगा, नोट कर लीजिए।
मध्य प्रदेश के राजकीय गान के रचनाकार कौन है? Very very most important question है, आपके एग्जाम में आ सकता है, नोट कर लो मेरे भाइयों बहनों। अगर आपके एग्जाम में क्वेश्चन आता है, आप में से कोई भी गलत आंसर नहीं देगा, नोट कर लें मेरे भाइयों बहनों। मध्य प्रदेश के राजकीय गान के रचनाकार कौन है? आंसर जानते हैं तो आप सभी कमेंट करके बताएंगे, नोट कर लो। Question number screen, मध्य प्रदेश का राजकीय गान क्या है? सुख का दाता सबका साथी, शुभ का यह संदेश है, माँ की गोद पिता का आश्रय, मेरा मध्य प्रदेश है। इसकी रचना किसने की है? तो नोट कर लो, यहाँ पे सी ऑप्शन आप सभी का करेक्ट होगा, श्री महेश श्रीवास्तव। नोट कर लें, 2010 में मध्य प्रदेश सरकार ने इसे राष्ट्रीय राजकीय गान घोषित किया। नेक्स्ट क्वेश्चन लगा दें स्क्रीन पे, क्वेश्चन नंबर एट। मेरे भाइयों बहनों प्रॉमिस करो बच्चों, यहाँ पे अगर आपके एग्जाम में क्वेश्चन आता है कोई भी गलत आंसर नहीं देगा। बिंदु प्रदेश में सर्वप्रथम विधानसभा का गठन कब किया गया था? मेरे भाइयों बहनों क्वेश्चन नंबर एट है स्क्रीन पर। उम्मीद करते हैं कि आप सब यहाँ पे करेक्ट आंसर दोगे, आप में से यहाँ पे कोई भी गलत आंसर नहीं देगा। बिंदु प्रदेश में सर्वप्रथम विधानसभा का गठन किया गया था। क्वेश्चन नंबर एट का करेक्ट आंसर क्या होगा मेरे भाइयों बहनों? नोट कर लें, यहाँ पे सी ऑप्शन करेक्ट होगा दो अप्रैल उन्नीस सौ बावन। नोट कर लो, यहाँ पे सी ऑप्शन करेक्ट होगा आपका दो अप्रैल उन्नीस सौ बावन। नेक्स्ट क्वेश्चन लगाते हैं स्क्रीन पर, क्वेश्चन नंबर नाइन। मेरे भाइयों बहनों very very most important question है, आप में से यहाँ पे कोई भी गलत आंसर नहीं देगा, नोट कर लो मेरे भाइयों बहनों। मेरे भाइयों बहनों प्रॉमिस करो, एग्जाम में क्वेश्चन आता है, आप में से यहाँ पे कोई भी गलत आंसर नहीं देगा। सभी छात्र एवं छात्राएं भाइयों बहनों आप सभी बच्चे यहाँ पे करेक्ट आंसर देंगे। भोपाल राज्य का भारत संघ में विलय कब किया गया था? क्वेश्चन नंबर नाइन स्क्रीन पर। उम्मीद करते हैं कि आप सभी करेक्ट आंसर देंगे। मेरे भाइयों बहनों प्रॉमिस करो, एग्जाम में आ सकता है क्वेश्चन, आप में से कोई भी गलत आंसर नहीं देगा, नोट कर लो यहाँ पे करेक्ट आंसर क्या होगा, एक जून उन्नीस सौ उनचास। नोट कर लें, क्वेश्चन नंबर नाइन का ए ऑप्शन यहाँ पे करेक्ट होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन लगा दें स्क्रीन पे, क्वेश्चन नंबर दस। कोई भी यहाँ पे गलत आंसर नहीं देगा मेरे भाइयों बहनों, very very most important question है, आपके एग्जाम में आ सकता है। भोपाल राज्य का प्रथम मुख्यमंत्री किसे नियुक्त किया गया था? शब्दों को समझे, मैंने क्या पूछा है। भोपाल राज्य का प्रथम मुख्यमंत्री किसे नियुक्त किया गया? मेरे भाइयों बहनों प्रॉमिस करो, अगर आपके यहाँ से एग्जाम में क्वेश्चन आता है आप में से यहाँ पे कोई भी गलत आंसर नहीं देगा। मेरे भाइयों बहनों आप सभी यहाँ पे करेक्ट आंसर देंगे। क्वेश्चन नंबर दस का नोट कर लें, यहाँ पे मध्य प्रदेश की बात नहीं हो रही, भोपाल राज्य की बात हो रही। मुख्यमंत्री किसे नियुक्त किया गया था? तो नोट कर लो, सी ऑप्शन करेक्ट होगा, शंकर दयाल शर्मा। अब आप हमें सभी कमेंट करके बताएंगे ये आपके मुख्यमंत्री भोपाल राज्य के कब बने, किस सन में, आप लोग कमेंट करके बताएंगे। क्वेश्चन नंबर ग्यारह बाय स्क्रीन पर नोट कर लो मेरे भाइयों बहनों, अगर आपके एग्जाम में यहाँ से क्वेश्चन आता है आप में से यहाँ पे कोई भी गलत आंसर नहीं देगा मेरे भाइयों बहनों। Very very most important question. Bhopal को किस वर्ष मध्य प्रदेश की राजधानी बनाया गया? मेरे भाइयों बहनों नोट कर लें, अच्छा क्वेश्चन है, आपके एग्जाम में आ सकता है, आप में से यहाँ पे कोई भी गलत आंसर नहीं देगा। नोट कर लें क्वेश्चन नंबर ग्यारहवा। आंसर जानते हैं तो आप सभी कमेंट करके बताएंगे। क्वेश्चन नंबर ग्यारहवें का नोट कर लो। यहाँ पे भोपाल को किस वर्ष मध्य प्रदेश की राजधानी बनाया गया? ये ऑप्शन यहाँ पे करेक्ट होगा उन्नीस सौ छप्पन। नेक्स्ट क्वेश्चन लगा दें स्क्रीन पर, क्वेश्चन नंबर बारहवा। मेरे भाइयों बहनों प्रॉमिस करो बच्चों, यहाँ पे अगर आपके एग्जाम में क्वेश्चन आता है आप में से यहाँ पे कोई भी गलत आंसर नहीं देगा, ठीक है। सभी छात्र एवं छात्राएं भाइयों बहनों यहाँ पे करेक्ट आंसर देंगे। बहुत अच्छा क्वेश्चन है, एग्जाम ओरिएंटेड। नोट कर लें क्वेश्चन क्या है, प्रदेश में विद्वान क्रम की चट्टानें के कितने प्रकार पाए जाते हैं? मेरे भाइयों बहनों नोट कर लें यहाँ पे क्वेश्चन नंबर बारहवीं का करेक्ट आंसर क्या होगा। नोट कर लो यहाँ पे बी ऑप्शन करेक्ट होगा आपका दो, निचली विध्वंस चट्टान और ऊपरी विध्वंस चट्टान, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन लगाते हैं स्क्रीन पर क्वेश्चन नंबर थर्टीन। मेरे भाइयों बहनों एग्जाम में आ सकता है क्वेश्चन, कोई भी यहाँ पे गलत आंसर नहीं देगा। Madhya Pradesh very very most important question है मेरे भाइयों बहनों, सही बता रहे, आपके यहाँ से एग्जाम में आ सकता है और कोई गलत आंसर नहीं देगा। मध्य प्रदेश में ऊपरी विद्वान क्रम की चट्टानों को कितने भागों में वर्गीकृत किया गया है? क्वेश्चन नंबर थर्टीन। मेरे भाइयों बहनों आंसर जानते हैं कमेंट करेंगे, नोट कर लो। सी ऑप्शन करेक्ट होगा आपका, तीन होगा, आग्नेय, आग्नेय चट्टान, अवसादी चट्टान और कायांतरित चट्टान। सी ऑप्शन यहाँ पे करेक्ट होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन चौदहवा, कोई भी गलत आंसर नहीं देगा मेरे भाइयों बहनों, प्रॉमिस करो एग्जाम में क्वेश्चन आ सकता है। मध्य प्रदेश के दक्षिणी पूर्वी भाग में सर्वप्रथम के चट्टानों का अध्ययन किया गया है। क्वेश्चन नंबर चौदहवा स्क्रीन पर नोट कर लें मेरे भाइयों बहनों, अगर आपके एग्जाम में क्वेश्चन आता है आप में से यहाँ पे कोई भी गलत आंसर नहीं देगा, नोट कर लें। सी ऑप्शन करेक्ट होगा आपका, गोंडवाना की चट्टान है। नेक्स्ट क्वेश्चन लगा दें स्क्रीन पर क्वेश्चन नंबर पंद्रहवा। मेरे भाइयों बहनों very very most important question है, आपके एग्जाम में आ सकता है, आप में से यहाँ पे कोई भी गलत आंसर नहीं देगा, नोट कर लो। संपूर्ण मध्य प्रदेश में निम्नलिखित में से किस पठार का भाग माना जाता है? कोई बताएगा क्वेश्चन नंबर पंद्रहवें का यहाँ पे करेक्ट आंसर क्या होगा? आंसर जानते हैं तो आप सभी कमेंट करके बताएंगे। क्वेश्चन नंबर पंद्रहवें का नोट कर लो मेरे भाइयों बहनों, डी ऑप्शन यहाँ पे करेक्ट होगा, दक्षिण का पठार। मेरे भाइयों बहनों इससे आगे मिलेंगे हम अगली वीडियो में आपसे, ठीक है। तो मेरे भाइयों बहनों जितनी भी नए स्टूडेंट है पहली बार Lucky sir की क्लास देख रहे हो बच्चों, तो आप सभी हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें। सब्सक्राइब करने के बाद घंटी दबा दें, जिससे कि आपको हमारे लेटेस्ट वीडियो का नोटिफिकेशन मिल जाएगा। मेरे भाइयों बहनों आपने पंद्रह में कितने क्वेश्चनों के करेक्ट आंसर दिए कमेंट करके बताएं। मेरे भाइयों बहनों अगर आपको पढ़ाना हमारा अच्छा लगता है वीडियो को लाइक करें और कमेंट करके जरूर बताएं। हम आपसे फिर मिलेंगे अगली वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, धन्यवाद, जय माता दी।